तो गाइस आज हम बात करने वाले हैं रेजिस्टर के कलर कोड़ टेबल की जिसकी वजह से आप लोग कोई भी रेजिस्टर का कलर फाइंड कर सकते हैं तो यहाँ पर सबसे पहले दिया हुआ है रेजिस्टर का टेबल जिसमें अलग-अलग टाइक्स के कलर हैं जिसमें सबसे पहले स्टार्ट होता है ब्लेक उसके बाद में है ब्राउन उसके बाद में है रेड उसके बाद ओरेंज यलो ग्रीन ब्लू वायलेट ग्रे एंड लास्ट में है वाइट और यहाँ पर जो आपको दो लास्ट में कलर दिखाई दे रहे हैं वो है गोल्ड एंड शिल्वर जोकी टोलरंस है और उसकी टोलरंस की वेल्यू है प्लस और माइनस 5 परसेंट और प्लस और माइनस 10 परसेंट यहाँ पर अगर रेजिस्टर में आपको चार बेंड दिये होगे तो आपको क्या करना है कि जिस तरफ गोल्ड और सिल्वर दिया होगा उसकी ओपोसिट साइट से आपको शुरू करना है इसकी ओपोसिट साइट जो भी पहला वाला कलर होगा वो है आपकी फरस्ट बेंड सेकंड वाला होगा वो होगी सेकंड बेंड थर्ड वाला वो है मल्ट step light यानि की red उसके बाद में light orange उसके बाद में yellow यहां हो गए light तक उसके बाद में आता है फिर से dark color dark color यानि की green green के बाद वापिस blue violet gray and white white है जो की सबसे light color है यह हमारा last वाला color है जिसकी जो की दस्तमा नंबर का है so यहाँ पर उसके बाद में दिया हुआ है उसका equation यह है उसका equation r is equal to first second and multiply by third यहाँ पर है first second multiply by third आपको क्या करना है जो हमारी first वाली band है उसकी जो भी value होगी उसको एसे ही रख देना है second number का जो color की value है उसको भी एसे ही रख देना है फर्क यहाँ पर पड़ता है third वाली band पर उसको आपको करना है multiply इन दोनों के साथ और इसका unit है ohum यहाँ पर ohum की sign दिऊ हुई है तो आएए देखते है कि इस पर से जो हमारा color code table है उसके उपर से हमें register की color code की value कैसे find कर सकते है आए यहाँ पर हमारे पास दो रेजिस्टर है जिसकी value हमें find करनी है तो हम पहले यह वाला रेजिस्ट लेते तो इस पर कैसा है कि यहाँ पर यहाँ पर अ पर सबसे पहले इस तरह के अंदेखेगे तो यहाँ पर सबसे पहला वाला जो color है वह है Gold तो मैंने पहले ही बताया है कि आपको गोल्ड या सिल्वर होगा उसकी ओपोजिट साइड से शुरू करना है तो हम यह से शुरूत करेंगे तो सबसे पहला वाला जो कलर है वह हमारे पास ब्राउन हमारे पास सबसे पहला वाला है ब्राउन उसके बाद में सेकंड नंबर का जो कलर है वह हमार पास black black and last वाला जो है तीसरा वाला वो भी है हमारे पास black तो हमें अब क्या करना है कि हमारे पास ये तीन color है इसकी हमें सिफ इसमें से value निकालनी है और उसके बाद में उसको multiply करेगे तो सबसे पहले हम देखते है brown तो यहाँ पर brown की value है one तो यहाँ पर हम लिख देते है one उसके बाद में है black color second one तो second band में इसकी जो value है black उसकी value है zero तो यानि कि ये वाला है zero and third one भी है black तो third line जो है हमारे पास third band यानि कि जो multiplier है उसमें black की value क्या है one तो इसको हम लिखेगे 10 raise to zero 10 raise to zero तो यहाँ पर equation जो है उसमें कैसा है कि first first band यानि कि one ऐसे लिख दी है हमने उसके बाद में है zero second one तो इसको भी हमें direct इसके साथ ही लगा देना है इसको हमें कुछ भी addition, subtraction, multiplication, division कुछ भी हमें नहीं करना है हमें direct इसको इसके साथ ही लगा देना है उसके बाद में जो third color है इसकी value को हमें करना है multiply जैसे कि यह आपर दिखाया जा रहा है, 10 raise to 0, 10 raise to 0, तो यहापर हमारे पास एसा हो गया, 10 multiply by 10 raise to 0, यानि कि 1, यानि कि इसकी value हो गई 1, 10 multiply by 1 is equal to 10, तो यह हो गए हमारा 10 ohum का register, तो हमारे पास जब भी brown, black या और black यासे color हो गए, तो हमारा जो register है, इसकी value आएगी 10 ohum, 10 ohum, तो यह हो गए हमार एक register, उसके बाद में हम देखते हमारा दूसरा वाला register, तो आएगे देखते हैं दूसरा वाला register, तो गईस, हमारे पास जो दूसरा वाला register है, इसका सबसे पहला, इस तरफ का जो color है, वो है gold, जो कि tolerance है, तो हमें उसकी opposite side से शुरू करना है, तो इसकी opposite side में, सबसे पहला वाला color है, brown, second one जो color है, वो है अमारे पास black, black, and third one जो color है, वो है अमारे पास green, तो हमारे ये तीन color हो गए, तो ऐसे ही, first जो brown है, उसकी value ये band में से लिख देगे, black जो है, उसकी value ये band में से लिख देगे, और green है, इसकी value इसमें से रख देगे, तो यहाँ पर, सबसे पहले, brown की value है, one, पहली वाली band में, brown की value है, one, उसके बाद में, second band में, black की value है, zero, and third वाला, green color, इसकी value है, यहाँ पर, hundred kilo, यानि की, 10 raise to five, 10 raise to five, तो अभी हमने यहाँ पर देखा, equation में, वेसे ही, one, यहसे ही लिख देगे, zero को उसके side में रख देगे, उसके बाद में, जो third one जो है, उसको हमें करना है, multiply, multiply by, 10 raise to five, तो यहाँ पर, 10 multiply by, 100,000, यानि की, one lakh, यानि की, यह हो गया, 10 lakh, 10 lakh, ओहम, अभी इसको हमें करना है, kilo, mega या, giga में, तो इसको हम, यहाँ पर, six zero है, यानि की, यह हो गया, हमारा, one, mega, ओहम, तो यह, जो हमारा, कोई भी, color, दिये हुए, तो, यह, जो, चार्ट है, हमारे पास, जो की, हमारा, register का, color code table है, उसको हम, उसके, उपर से, हम, register की, कोई भी value, चेक कर सकते, जो की, यहाँ पर, दी हुई है, वेसे, यहाँ पर, अगर, six zero से, तो हम, लिख सकते, mega, वेसे, nine zero होगे, तो हम वहाँ पर, लिख सकते, giga हो, हम, जब भी, हमारे यह, 10 raise to three होगा, तो वो होगा, k, 10 raise to six, यानि की, m, and 10 raise to nine, यानि की, g, kilo, mega, and giga, तो, guys, आप लोग, यहाँ पर, देख सकते, कि, register का, पूरा, का, पूरा, description, यहाँ पर, दिया हुआ है, कि, आप लोग, उस पे से, कैसे, value, उसकी, find कर सकते, यहाँ पर, हमारे पास, register का, color code का, table है, register भी है, उसका, equation भी है, और, उसके, साथ में, लगाने का, उसका, unit भी है, यानि की, ओहम, जो है, वो, register का, unit है, so, guys, इस पर से, आप, कोई भी, register के, value, find कर सकते, उसके, color के, उपर से, so, thanks for, watching,